Hello everyone, I am Ashutosh Singh, I welcome you all on JustMathsEJEE. तो स्टूडेंट्स, आज के सेशन स्टार्ट करने से पहले जो भी स्टूडेंट्स इस चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, मैं उन्हें बता दूं कुछ इस चैनल के बारे में। इस चैनल पे class 9 to class 12 mathematics पढ़ाई जाती है in both medium, Hindi medium as well as English medium. Okay, इसके अतिरिक्त एज वेल एज मैं इस चैनल पे मैथ्स पढ़ाता हूँ for JEE mains and JEE advance. ठीक है, तो आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। आज के सेशन में हम लोग class 12 का जो हमारा Term 2 का एग्ज़ाम होने वाला है उसका मैथमेटिक्स के Syllabus को ओवरव्यू करने वाले हैं। ओके, तो चलो सेशन स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूं, Syllabus का ओवरव्यू करना इसलिए भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि इससे हमें पता चलेगा कि क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। अगर हम विदाउट Syllabus का ओवरव्यू करें, पढ़ना स्टार्ट करते हैं, तो हमें ये पता ही नहीं चल पाएगा कि क्या हमें स्किप करना है और किस चीज़ पे हमें ज़्यादा फोकस करना है, कि कौन से टॉपिक को हमें अच्छे से पढ़ना है और किस टॉपिक को हमें लाइटली पढ़ना है। ठीक है, इसीलिए हमें Syllabus का ओवरव्यू करना मस्ट इंपॉर्टेंट है। ओके, तो देखो, जो Term 2 है वो तो रिटर्न होगा, हमारा ऑब्जेक्टिव नहीं होने वाला है, है ना। रिटर्न होगा मतलब सवाल आपको दिया जाएगा, आपको सॉल्व करना है, सॉल्यूशन लिखना है वहाँ पे। Term 1 तो हमारा ऑब्जेक्टिव हुआ था, ऑप्शन एमसीक्यूज टाइप के थे। Term 2 हमारा कैसा होगा, सब्जेक्टिव होगा, जिसमें सवाल दिया जाएगा आपको और आपको सॉल्व करना है, मतलब कंप्लीट सॉल्यूशन लिखना है। ठीक है, तो Term 2 में टोटल हमारा कितने मार्क्स का होने वाला है बच्चों, ये 50 मार्क्स का होने वाला है। Term 2 कितने मार्क्स का होने वाला है, 50 मार्क्स का होने वाला है, जिसमें कि 40 मार्क्स का आपका रिटन टेस्ट होगा, रिटन एग्जाम होगा, और 10 मार्क्स आपको इंटरनल असेसमेंट में दी जाएगी। इंटरनल असेसमेंट मीन्स 10 नंबर आपको स्कूल में आपका क्लास परफॉर्मेंस कैसा है, यूनिट टेस्ट में आपका परफॉर्मेंस कैसा है, आपका मिड, अ, जो प्री बोर्ड हुआ होगा स्कूल में उसके आप, उसमें आपके परफॉर्मेंस कैसे हैं, उससे आपको क्या, वहाँ से क्या जाएगा आपको, आपका इंटरनल असेसमेंट के नंबर बनेंगे। ठीक है, उसमें कैसा परफॉर्मेंस है, जितना अच्छा परफॉर्मेंस होगा स्कूल में उतना अच्छे नंबर मिलेंगे। तो इंटरनल असेसमेंट में टोटल आपको 10 मार्क्स दिया जाएगा। जो हमारा रिटन टेस्ट लिया जाएगा CBSE के थ्रू वो हमारा 40 मार्क्स का होगा। तो टोटल कितना हो जाता है, 50 मार्क्स। ठीक है, तो Term 2 हमारा 50 मार्क्स का होने वाला है। अब हम ये देखते हैं कि क्या हमें पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। ठीक है, याद रखिएगा Term 2 में हमें जो एनसीईआरटी का पार्ट 2 है सिर्फ वही पढ़ना है। पार्ट 1 हमारा Term 1 में आ चुका है, Term 2 में हमारा सिर्फ पार्ट 2 है। ओके, तो देखते हैं कि क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। आओ देख, तो देखो, देखिए बच्चों, इसमें मैं जो हम लोग ये मैं अभी आपको जो समझाऊंगा कि क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी बुक, क्योंकि इसलिए, अ, CBSE क्या रिकमेंड करता है, एनसीईआरटी रिकमेंड करता है। तो हम लोग जो ये मैं एक्सरसाइज लिखा हूँ एनसीईआरटी बुक के अकॉर्डिंग लिखा हूँ, क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। तो चलो देखते हैं।
जो हमारा कैलकुलस है वो हमारा कितने मार्क्स का आ रहा था? 18 मार्क्स का आ रहा है, है ना। कैलकुलस कितने मार्क्स का आ रहा है? 18 मार्क्स का आ रहा है। तो कैलकुलस के अंदर हमारा दो टॉपिक होता है, एक डिफरेंशियल कैलकुलस और इंटीग्रल कैलकुलस। तो डिफरेंशियल कैलकुलस हमारे टर्म वन में आ चुका है, Term 2 में हमें इंटीग्रल कैलकुलस पढ़ना है, इंटीग्रेशन वाला पार्ट है ना, इनडेफिनिट इंटीग्रेशन और जो डेफिनेट इंटीग्रेशन होता है, जो एनसीईआरटी पार्ट टू में है हमारे। ओके, तो देखते हैं इसमें क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। तो हमारा जो कैलकुलस है उसमें कौन सा पार्ट पढ़ना है अपने को? इंटीग्रल कैलकुलस वाला पार्ट पढ़ना है। इंटीग्रल कैलकुलस वाला पार्ट पढ़ना है किसमें? एनसीईआरटी पार्ट टू बुक में दिया हुआ है। यहाँ पे क्या पढ़ना है, इंटीग्रल कैलकुलस में कौन कौन सा चैप्टर आ जाएगा हमारा? चैप्टर सेवन, चैप्टर एट और चैप्टर नाइन। कहाँ का chapter seven, chapter eight, chapter nine? NCERT part two class twelfth math books, है ना। मैथ में जो पार्ट टू हमारा है एनसीईआरटी का, उसी में चैप्टर सेवन, चैप्टर एट और चैप्टर नाइन वो हमारा इंटीग्रल कैलकुलस वाला पार्ट है। उसके अंदर क्या पढ़ना है हमें, इंटीग्रल कैलकुलस के अंदर जो हमारा चैप्टर सेवन है वो हमारा इंटीग्रेशन है, है ना। चैप्टर सेवन क्या है? इंटीग्रेशन है। ये हमारा कितने मार्क्स का आता है? इंटीग देखो कैलकुलस में तो हमारा 18 मार्क्स का आएगा, तो उसमें क्या क्या इंटीग्रेशन आ जाएगा, एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल आ जाएगा जो एरिया वाला पार्ट है, और डिफरेंशियल इक्वेशन आ जाएगा। तो चैप्टर सेवन में इंटीग्रेशन है, इंटीग्रेशन में ही हम लोग क्या क्या देखेंगे, इनडेफिनिट इंटीग्रेशन देखेंगे और डेफिनेट इंटीग्रेशन देखेंगे, दोनों आ रहा है, डेफिनेट इंटीग्रेशन और इनडेफिनिट दोनों आ रहा है। तो हमारा जो इंटीग्रल वाला पार्ट है चैप्टर सेवन है, उसमें एक्सरसाइज 7.1 से लेकर 7.11 तक दिया हुआ है। तो हमें 7.1 से 7.11 as well as chapter seven का मिसलेनियस ये पढ़ना है, ठीक है। बट उसमें जो 7.8 एक्सरसाइज है ये हमें नहीं पढ़ना है, है ना। जो 7.8 एक्सरसाइज है ये हमें नहीं पढ़ना है। ये हमारा कौन सा पार्ट है, इसमें किस टाइप का क्वेश्चन पढ़ते थे हम लोग, किस टाइप का कंसेप्ट इसमें पढ़ा जाता है, ये है integration limit as a sum. जो इंटीग्रेशन पढ़ते हैं हम लोग लिमिट एज ए सम करके, वो हमें नहीं पढ़ना, इस बार हमें हमारे Syllabus से स्किप कर दिया गया है। तो चैप्टर सेवन में हमें सिर्फ 7.8 नहीं पढ़ना है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, यहाँ पे ना कुछ ऐसे इंटीग्रेशन होंगे, integration of under root A x square plus B x plus C d x, ये वाला हम हमारे Syllabus से स्किप कर दिया गया है, as well as A x plus B और P x square plus Q x plus C, इस टाइप के जो इंटीग्रल वाले सवाल होते हैं, इस टाइप के इंटीग्रल वाले सवाल नहीं पढ़ने हैं, ठीक है। चैप्टर सेवन का कहानी समझ में आ गया। चैप्टर सेवन हमारा इंटीग्रेशन है, इनडेफिनिट इंटीग्रेशन, डेफिनिट इंटीग्रेशन, पढ़ना सब कुछ है, बहुत कम Syllabus रिड्यूस किया गया है। यहाँ पे क्या क्या नहीं पढ़ना है, चैप्टर एट नहीं पढ़ना है, जिसके अंदर हम पढ़ते थे integration limit as a sum. Integration को हम लोग लिमिट अप्लाई करके लिमिट एज ए सम से जो सॉल्व करते थे वो नहीं पढ़ना है। एज वेल एज क्या नहीं पढ़ना है, A x square plus B x plus C वाला जो इंटीग्रेशन होता था ये Syllabus से रिड्यूस कर दिया गया है, ठीक है। और ये वाला Syllabus से रिड्यूस कर दिया गया है, ठीक है। साथ ही साथ बच्चों इसमें जो सप्लीमेंट्री एक्सरसाइज होंगे चैप्टर सेवन के, उसको भी रिड्यूस कर दिया गया है, ठीक है। तो चैप्टर सेवन का कहानी समझ में आ गया होगा। अब आते हैं चैप्टर एट पे, देखते हैं चैप्टर एट पे हमें क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। जो चैप्टर एट है बच्चों, चैप्टर एट हमारा एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल है। जैसे हम लोग डिफरेंशियल कैलकुलस में ए ओ डी पढ़े थे, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव पढ़े थे, सिमिलरली जो ये हमारा चैप्टर एट है ये हमारा क्या है, एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल है। तो एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल में हमें क्या पढ़ना है, एक्सरसाइज एट पॉइंट वन पढ़ के जाना है। एट पॉइंट वन में जिस टाइप के कंसेप्ट है वो हम मैं आपको पढ़ाऊंगा, वो पढ़ के जाना है। एक्सरसाइज एट पॉइंट टू नहीं पढ़ना है, बट ये जो टॉप एक्सरसाइज एट पॉइंट टू है ना, इसमें किस टाइप के क्वेश्चन दिए हुए हैं, इसमें दिए हुए हैं area between the two curves. ऐसे क्वेश्चन Syllabus में तो कह रहा है कि नहीं पढ़ना है, बट CBSE का जो सैंपल पेपर आया है उसमें से एरिया बिटवीन टू कर्व्स के क्वेश्चन दिए हुए हैं, तो हम लोग पार्शियली इसमें जो सिंपल टाइप के क्वेश्चन होंगे उसको देख लेंगे, उसको पढ़ के जाएंगे। तो इसको हमें अगर देखना भी है तो पार्शियली पढ़ना है, है ना, पार्शियली इसको पढ़ना है। और चैप्टर एट पे जो हमारा मिसलेनियस एक्सरसाइज है ये तो पढ़ के ही जाना है, जो इससे रिलेटेड होगा। मिसलेनियस का मतलब चैप्टर 8.1, सॉरी एक्सरसाइज 8.1 और एक्सरसाइज 8.2 के मिक्स क्वेश्चन मिसलेनियस में दिए होंगे, उसमें जो 8.1 के से बेस्ड क्वेश्चन होंगे मिसलेनियस में वो हमें पढ़ के जाना है, ठीक है। चैप्टर एट का कहानी समझ में आ गया और चैप्टर सेवन का कहानी समझ में आ गया। अब देखो चैप्टर नाइन क्या है हमारा, ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ये है डिफरेंशियल इक्वेशन। और डिफरेंशियल इक्वेशन उन्हीं को अच्छे से आएगा जिसको इंडेफिनिट इंटीग्रेशन और डेफिनेट इंटीग्रेशन से अच्छे से आता होगा। इवन डेफिनेट इनडेफिनिट इंटीग्रेशन आना चाहिए। तो मैं पढ़ाऊंगा, हमारा जो अब इसके बाद जो नेक्स्ट क्लास होगा वो हमारा इंडेफिनिट इंटीग्रेशन स्टार्ट होने वाला है। तो इंडेफिनिट इंटीग्रेशन जब पढ़ाऊंगा तो इसको अच्छे से पढ़ना, जिसको इंडेफिनिट इंटीग्रेशन आता है उसके लिए समझ लीजिए आपका ये वाला पार्ट जो डिफरेंशियल इक्वेशन है ये उसके लिए तगड़ा हो जाएगा। तो जो डिफरेंशियल इक्वेशन है इसमें हमें क्या पढ़ना है, 9.1 पढ़ना है। 9.1 क्या करना है, पढ़ना है। इसमें हमारा क्वेश्चन किस टाइप का रहेगा, ऑर्डर निकालने पूछता है और डिग्री वाला क्वेश्चन जो होगा ये हमारा 9.1 है। 9.2 भी पढ़ना है, 9.3 नहीं पढ़ना है। 9.3 पढ़ने के लिए आपको ना कुछ जो हमारा इलेवेंथ क्लास में कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री है उसमें कैसे स्ट्रेट लाइन और सर्कल, पैराबोला, एलिप्स, हाइपरबोला के किस कैसे इक्वेशन बनते हैं उसका नॉलेज जरूरी था, बट यहाँ पे 9.3 यहाँ पे स्किप कर दिया गया है तो काफ़ी बेहतर है, हमें पढ़ना ही नहीं है, है ना। तो 9.3 नहीं पढ़ना है। 9.3 में कैसा क्वेश्चन पूछता था, इसमें बोलता था फॉर्मेशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन। जैसे आपको कोई सर्कल दे देता और बोलता इस सर्कल का डिफरेंशियल इक्वेशन फाइंड आउट कीजिए, ठीक है। तो हमें इस 9.3 के सवाल करने के लिए हमें कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री फ्रॉम क्लास 11th आनी चाहिए। अगर आपको नहीं भी आता है तो कोई दिक्कत नहीं, 9.3 Syllabus से स्किप कर दिया गया है। 9.4 पढ़ना है, ये हमारा क्या है, इसमें हम लोग पढ़ेंगे वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म। 9.4 पढ़ना है, इसमें हम लोग पढ़ेंगे वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म पढ़ेंगे।
9.5 हमारा जो होगा वो होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन होगा, ये हमें पढ़ना ही है। इसका एक पार्ट पढ़ना है, एक पार्ट नहीं पढ़ना है। क्या पढ़ना है इसमें, हमें क्या पढ़ना है, इसमें हम लोग को dy by d x equal to f of y वाला एक्स वाला कंसेप्ट पढ़ने हैं, और क्या नहीं पढ़ना है, d x by d y equal to f of x by y, means y by x वाला कंसेप्ट पढ़ना है और एक्स बाई वाई वाला कंसेप्ट स्किप कर दिया गया, ये नहीं पढ़ना है। ओके, 9.6 में 9.6 हमारा लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन होगा। इसके अंदर हमें इस ये जो लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन लिखा हुआ है d y by d x plus p of y equal to q, ये डिफरेंशियल इक्वेशन, इस लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन के बारे में पढ़ के जाना है, और d x by d y plus p x equal to q ये पढ़कर नहीं जाना, यह Syllabus से स्किप कर दिया गया है। साथ ही साथ बच्चों 9.9 चैप्टर का जो मिसलेनियस है वो तो पढ़ के जाना ही है। मिसलेनियस किसी का भी स्किप नहीं करना है। मिसलेनियस एक्सरसाइज और मिसलेनियस के पहले जो एग्जाम्पल है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, है ना, तो वो पढ़ के जाना ही है। तो ये हमारा कहानी कहाँ तक क्लियर हो गया, चैप्टर 7, चैप्टर 8 और चैप्टर 9। ओके, जैसा Syllabus दिया है CBSE वाले ने Term 2 के लिए, मैं एज it is वैसे ही पढ़ाऊंगा और हम लोग Syllabus अच्छे से कर लेंगे, एग्जाम से पहले हमारा Syllabus कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो चलो अब हम लोग देखते हैं। देखिए जो हमारा, अ, टर्म बुक 2 है एनसीईआरटी का, उसमें 7, 8, 9, 10, 11, 12 और थर्टींथ चैप्टर, इतने चैप्टर्स हैं। इसमें से मैं आप लोग को इसके बारे में बता दिया। जो चैप्टर ट्वेल्थ है ना, ये हमारा Term 1 में आ चुका है, तो Term 2 में नहीं आ रहा है। चैप्टर 1 क्या था हमारा, लीनियर प्रोग्रामिंग वाला चैप्टर था। तो जो भी Term 2 एग्जाम, Term 1 के एग्जाम तो आप लोग दे चुके हैं, तो लीनियर प्रोग्रामिंग Term 2 में नहीं पूछ रहा है, ये चैप्टर हट गया। अब हम लोग देखेंगे चैप्टर 10, 11 और 13 में क्या पूछ रहा है, क्या नहीं पूछ रहा है। ठीक है, तो आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम देखते हैं चैप्टर 10, 11 और 13। तो देखो बच्चों, अब चैप्टर 10, 11 और 13, 12 कहाँ गया, ट्वेल्थ चैप्टर तो Term 1 में आ चुका है, लीनियर प्रोग्रामिंग है चैप्टर ट्वेल्थ में। तो चैप्टर नंबर 10, चैप्टर नंबर 11 और चैप्टर नंबर 13, 13, इन चैप्टर के बारे में देखते हैं क्या है। तो बच्चों चैप्टर नंबर थर्टीन, टेंथ में, सॉरी चैप्टर नंबर 10 में जो हमारा है वो वेक्टर है, है ना। तो वेक्टर में हमें 10.1 से 10.4 तक कंप्लीट पढ़ना है। वेक्टर में ज़्यादा कुछ स्किप नहीं हुआ है, कंप्लीट पढ़ना है। स्केलर प्रोडक्ट पढ़ना है, क्रॉस प्रोडक्ट पढ़ना है, है ना, dot product, cross product complete पढ़ना है, अच्छे से पढ़ना है। इसमें क्या स्किप हुआ है, क्या डिलीट हुआ है Syllabus से, क्या हटाया गया है, वो हमारा सप्लीमेंट्री एक्सरसाइज ऑन वेक्टर हटाया गया, जिसके अंदर हम लोग क्या पढ़ रहे थे, स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट पढ़ते थे। ये हमें इस बार नहीं पढ़ना है ना। जहां जहां मैं क्रॉस लगा रहा हूं वो नहीं पढ़ना है, और जिसमें मैं टिक मार्क कर रहा हूं वो पढ़ना है। ठीक है, तो यहाँ पे चैप्टर, अ, वेक्टर में सप्लीमेंट्री एक्सरसाइज नहीं पढ़ना है। एक्सरसाइज 1 से लेके सॉरी एक्सरसाइज 10.1 से एक्सरसाइज 10.4 तक पढ़ना ही है, और साथ ही साथ उसके मिसलेनियस भी पढ़ने हैं, है ना।
चैप्टर 11 में, चैप्टर 11 जो हमारा है वो प्लेन है, चैप्टर का नाम थ्री डी ज्योमेट्री है, जिसके अंदर हम लोग straight line in three D और प्लेन के बारे में पढ़ते हैं। उसमें हमें 11.1 से 11.13 तक पढ़ना है, साथ ही साथ मिसलेनियस एक्सरसाइज भी पढ़नी है। इसमें जो एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट, सॉरी, 11.3 है, एक्सरसाइज 11.3 है, उसमें जो एंगल वाले प्रॉब्लम है, जैसे angle between two lines, angle between two planes, angle between line and plane, वो नहीं पढ़ना है, ठीक है, उसको नहीं करेंगे हम लोग। तो ये इस पे बेस्ट प्रॉब्लम हमारा 11.3 में होगा। 11.3 में और भी टाइप के क्वेश्चन होंगे, बस पार्शियली पढ़ने हैं, पार्शियली नहीं पढ़ने हैं। तो 11.1 टू चैप्टर 11 में प्लेन में क्या नहीं पढ़ना है, angle between two line, angle between two plane, angle between line and plane, है ना, ऐसा ये पढ़ना है। तो ये हमारी कहानी थी चैप्टर नंबर 11 की, सिंपल है, है ना। चैप्टर 13 जो प्रोबेबिलिटी है, और प्रोबेबिलिटी अगर कोई बच्चे को देखो उसी को प्रोबेबिलिटी अच्छे से समझ में आएगा जिसे परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन आता है। तो क्लास 11 में जो परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन है वो एक बार ना रिवाइज कर लेना, मैं एक बार रिवाइज थोड़ा सा करवा भी दूंगा प्रोबेबिलिटी पढ़ाने से पहले। तो प्रोबेबिलिटी में हमारा थर्टींथ चैप्टर में एक्सरसाइज 13.1 से लेकर एक्सरसाइज 13.1 से लेकर 13.5 तक है एक्सरसाइज, और उसके बाद मिसलेनियस एक्सरसाइज है। तो 13.1 कंप्लीट पढ़ना है, इसके अंदर हम लोग पढ़ेंगे कंडीशनल प्रोबेबिलिटी, ओके। 13.2 हमें पढ़ना है, जिसके अंदर हम लोग पढ़ेंगे multiplication theorem and independent events, ठीक है। 13.3 भी पढ़ना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें तो वीवीआई लगा दो, इस पे तो क्वेश्चन आएगा ही, 110% 13.3 से आएगा, जो बेस थ्योरम है अपना, ओके। ये हमारा क्या है, बेस थ्योरम है। 13.4 जो है बच्चों, 13.4 हमारा प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन है, जिसके अंदर हमें टेबल बनाने बस पूछा जाएगा, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन बनाने बोला जाएगा, उसके अंदर हमें मीन एंड वेरिएंस निकालने नहीं बोला जाएगा, इसको हटा दिया गया है इस बार, सिर्फ पार्शियली ये पढ़ना है ना, क्या करना है, पार्शियली पढ़ना है। और 13.5 कंप्लीटली Syllabus से स्किप कर दिया गया है, जिसके अंदर क्या पढ़ते थे हम लोग, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ते थे, है ना, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ते थे, ये कंप्लीटली स्किप कर दिया गया है। और 13.1 से लेकर 13.4 के जो मिक्स क्वेश्चन होंगे उस वो हमें चैप्टर 13 के मिसलेनियस एक्सरसाइज में मिलेगा, ठीक है। तो कान खोल के सुन लो, हर चैप्टर का जो मिसलेनियस एक्सरसाइज है वो पढ़ के जाना है, और मिसलेनियस एक्सरसाइज के पहले जो एग्जाम्पल है ना उसको तो अच्छे से पढ़ के जाना है, उसको अच्छे से लगा के जाना, सॉल्व करके जाना है, ठीक है। और मैं तो सारा कुछ करवाऊंगा ही, हमारे क्रैश कोर्स में सब होगा, ठीक है। जो हमारा टारगेट है फिफ्टींथ अप्रैल तक कंप्लीट हो जाएगा Syllabus. फिफ्टींथ अप्रैल अगर कुछ दो चार दिन आगे पीछे हो सकता है, पीछे तो नहीं होगा, 15 अप्रैल नहीं तो कम से कम, अ, 17 या 20 अप्रैल तक Syllabus हो ही जाएगा, ठीक है। तो Syllabus का ओवरव्यू कर लिए, एक बार आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक, और इसका Syllabus का मैं PDF लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में चैप्टर नंबर 7 के साथ, इंडेफिनिट इंटीग्रेशन के साथ। तब तक के लिए bye, have a nice day.